The great Foglu is ready, my new Tiranga is also ready. जय गणपति बप्पा, हर हर महादेव। This is beautiful. सुबह सुबह का नज़ारा जो मज़ा आता है ना, हल्का हल्का बारिश हुआ है रात को। एंड सी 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 यार क्या बताऊँ, सी जस्ट सी। और मैं भीग रहा हूँ तबीयत से।
रास्ते में मुझे ये बाबा जी मिले, पता नहीं मुझे क्या समझाने का और डराने का कोशिश कर रहे थे। शायद ये भूखे थे, मैंने कुछ पैसे दिए और आगे निकल गए। जैसे जैसे दिन बढ़ता गया, नज़ारे और भी मस्त ज़बरदस्त होते गए। बारिश ने इस जगह को और भी सुहावना कर दिया था।
मस्त ज़बरदस्त वेदर एंड मस्त ज़बरदस्त रोड।
जैसे जैसे भीमताल नज़दीक आते रहे, सुहावने सुहावने सफ़र और सुहावने होते रहे।
पल ये भी जाने वाला है। या वाओ, ये तो मैं बादलों के भीतर से जा रहा हूँ भाई। जी, I am going inside the cloud.
सितंबर के महीने में दिल्ली से हार्डली 250 किलोमीटर दूर में ऐसे मौसम, क्या बताऊं, ऐसा लग रहा था कि मैं बादलों को चीरते हुए बादलों के अंदर से जा रहा था। और लगना क्या है, ये सही में भाई बादल के अंदर से ही जा रहा था। ये धुंध, उफ, सही बात है यार, पेंडोरा ही लग रहा था ये। क्यों अवतार मूवी देखने कोई कहीं जाए, इस मौसम में भीमताल आ जाए। शहर के चकाचौंध से दूर, इन वादियों में, इन पहाड़ों में, इन रास्तों में, इन घाटियों में ही शायद सुकून नाम का कोई चीज़ मिल जाए। सही में यार, स्ट्रेस नामक कोई चीज़ तो यहाँ पे दिमाग में दूर दूर तक भी नहीं आ रहा था। ना कोई सोच आगे का, ना कोई सोच पीछे का, बस मैं और फोगलू और ये रास्ता। उफ, क्या ही एक्सपीरियंस है बताऊं।
Beautiful Bhimtal. दोपहर के एक बज के पचास मिनट हो रहे हैं and see what the weather is offering to me.
बाहर दे जमाजम बारिश, मैं अपना पूरा रेन गियर पहन लिया, अब हेलमेट पहनूंगा और इसी बारिश में अभी निकलूंगा आगे। भाई दिल्ली कैसे पहुंचूं मैं वो सोच रहा हूँ। सुबह सुबह नहा धो के ब्रेकफास्ट करके मैं तैयार हो गया। आज मुझे घोड़ाखाल मंदिर और नीम करोली बाबा जी का मंदिर दर्शन करने के लिए जाना था। इतनी तेज़ बारिश थी कि मेरे पास और कोई दूसरा प्लान भी नहीं था इन दोनों मंदिर के सिवा। तो बस तैयार होके फोगलू को लेकर निकल गया मंदिर की ओर।
Super view, super view, super view, क्या बताऊं, क्या बताऊं इसको, मजा आ रहा है यहाँ पर ड्राइव करने का, no doubt about it, worth it यार, वर्थ it. मुझे पता है मैं पूरा एक दिन से पूरा भीग रहा हूँ, अभी भी भीग रहा हूँ रेनकोट पहनने के बावजूद भी, लेकिन this is worth. इसको कहते हैं misty weather. Misty in Bengali is sweet, मतलब sweet weather. Misty in English is mist वाला वेदर। तो दोनों में सफाइस करता है ये मिस्टी वेदर। Now see,
मिस्टी वेदर का आनंद लेते हुए मैं आखिर फोगलू के साथ पहुंच ही गया entrance of the Ghorakhal temple. एक छोटू सा राइड था मेरे होटल से यहाँ तक, बट मज़ा आ गया इस मिस्टी वेदर में राइड करने पे। आगे मिलते हैं टेम्पल पे।
घोड़ाखाल मंदिर ऊपर, यहाँ पे पैराग्लाइडिंग भी है नीचे की तरफ, लेकिन फ़िलहाल मुझे ऊपर जाना है अभी। Here it comes Ghorakhal मंदिर, गोलूदेव मंदिर घोड़ाखाल। जय गोलू देव नमः। आज का डेट, आज का टाइम, आज का डे।
इस मंदिर को टेम्पल ऑफ बेल्स भी कहा जाता है।
जय गुरुदेव बाबा।
घोड़ाखाल टेम्पल ये भीमताल से करीबन ढाई तीन किलोमीटर दूर एक जगह में स्थित है। इस टेम्पल में जो भगवान हैं वो शिव जी के अवतार माने जाते हैं। लोग यहाँ पे काफ़ी दूर दूर से आते हैं अपनी अर्जियाँ लेके, और ये मान्यता है यहाँ पे कि अगर आप अपनी अर्जी लिख के इस मंदिर में समर्पित करते हैं तो गोलू देवता जी उस अर्जी को ज़रूर जस्टिस देते हैं। एंड जिसका भी अर्जी यहाँ पे फुलफिल हो जाता है वो इस मंदिर में आके एक घंटी बांध के जाते हैं। ये एक फेमस यहाँ का रिचुअल्स है और मान्यता है। जगह का बात करें तो ये एक ब्यूटीफुल लोकेशन में है। आप ऊपर जाइए एंड मज़े लीजिए इस पूरे घाटी के व्यू का भी, अपार्ट फ्रॉम माथा टेकना इन फ्रंट ऑफ गोलू देवता। घोड़ेखाल मंदिर का दर्शन करने के बाद मैं निकल चला फोगलू के साथ अपना अगला destination, and that is towards Neem Karoli Baba ji का टेम्पल। Neem Karoli Baba जी का टेम्पल यहाँ से अप्रॉक्सीमेटली 11-12 किलोमीटर दूर है। अगर आप जियोग्राफिकल लोकेशन देखेंगे तो ये नैनीताल अल्मोड़ा रोड अप्रॉक्सीमेटली 9 किलोमीटर के आसपास है और भोवाली से करीबन 17 किलोमीटर के दूरी पर स्थित है। आप यहाँ पे अगर आना चाहते हैं तो आपको पहले काठगोदाम आना पड़ेगा और वहाँ से आपको कोई दो ढाई घंटे का बस राइड या कोई लोकल टैक्सी पकड़ के नीम करोली बाबा तक पहुँचना पड़ेगा। सिंस मेरे पास तो अपना वाहन था, फोगलू था, तो मैं फोगलू को लेके ही उड़ा चला नीम करोली जी का दर्शन करने के लिए। नीम करोली जी का बाबा भगवान हनुमान जी को समर्पित है और ये 1960 में श्री नीम करोली बाबा जी ने स्थापित किया था। ये टेंपल फेमस तब हो गया जब फेसबुक के ओनर मार्क जुकेरबर्ग और एप्पल के ओनर स्टीव जॉब्स यहाँ पे आके मत्था टेकने के लिए आए हुए थे। ये और भी फेमस तब हो गया जब विराट कोहली एंड anushkasharma दोनों आए थे अपने मन्नत पूरा करने के लिए। नीम करोली बाबा जी के बारे में एक छोटा सा फैबल ये है कि बहुत साल पहले वो एक ट्रेन से ट्रैवल कर रहे थे, कोई कारणवश टीटी ने उनको ट्रेन से उतार दिया और उसके बाद वो ट्रेन स्टार्ट ही नहीं हो पाया। आसपास के लोगों ने जब टीटी को रिक्वेस्ट किया कि आप नीम करोली बाबा जी को दोबारा ट्रेन में बैठाइए तभी वो ट्रेन चलेगी, और ये करने के बाद ही वो ट्रेन वहाँ से आगे निकली। ये तो एक कहावत है, I don't know इसका कितना सच्चाई है, बट बिलीव इन मी दोस्तों, यहाँ पे आने से एक अलग किस्म का ऊर्जा, एक अलग किस्म का एनर्जी, एक अलग किस्म का क्या बोलूँ मैं, सेंसेशन ज़रूर मिलती है। ज़रूर आइए, मत्था टेकिए, पुण्य कमाइए और इस एनवायरनमेंट का भी मज़ा ज़रूर लीजिए। यहाँ पे आसपास में ठहरने का बहुत बहुत सुंदर सुंदर जगह है, कोई दिक्कत ही नहीं है। रोड भी साफ है, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने गाड़ी से भी आ सकते हैं।
कैंची धाम, नीम करोली बाबा का आश्रम।
नीम करोली बाबा जी का दर्शन करने के बाद अब मैंने फोगलू को स्टार्ट किया और वापस अपने होटल की तरफ निकल गया, क्योंकि अब मुझे बस एक ही काम करना था, होटल जाना था, पैकिंग करना था, ब्रेकफास्ट करना था और चेकआउट करके दिल्ली की तरफ भीगते हुए निकल जाना था। अब यहाँ से आगे का कहानी कुछ ऐसा हुआ कि बारिश के कारण मेरा सारे कैमराज बैग के अंदर चला गया, क्योंकि लगातार झमाझम बारिश हो रही थी और सारे कैमराज भीग रहे थे, तो इसके आगे का रिकॉर्डिंग मैं कर नहीं पाया। लेकिन इन टोटलिटी मुझे अप्रॉक्सीमेटली छः घंटा लगा नॉन स्टॉप दिल्ली तक पहुंचने के लिए, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 280-290 किलोमीटर के आसपास था। ये जर्नी मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट था, वो इसलिए क्योंकि रैंडम एक मेरे अंदर से आवाज़ आया कि मुझे घोड़ेखाल जाना है, एंड बस सामान उठाया और मैं bhimtal पहुंच गया गोलू बाबा का दर्शन करने के लिए। एंड मेरे हिसाब से लाइफ में भी कुछ ऐसा ही होना चाहिए, बहुत ज़्यादा कुछ सोचना नहीं चाहिए, because life हम लोग का बहुत छोटा है एंड हमें ये नहीं पता चलता कि अगले दिन हमारे सामने क्या पेश आए, क्या नज़र आए, या लाइफ किस तरीके के चैलेंजेस आके खड़ा कर दे। इसीलिए मेरा मानना तो यही है कि जैसा भी हो, जो भी हो, हमें हर तरीके से लाइफ को जी लेना चाहिए अच्छी तरह, सो that बाद में जाके ये मलाल ना रह जाए कि एक ज़िंदगी थी, जीनी थी और रह गई। इसी थॉट के साथ मैं अलविदा लेता हूँ अगले एडवेंचर के लिए। तब तक बाय बाय, टेक केयर।